ठंडी हवाएं लहरा के आए, रुत है जवां तुमको यहाँ कैसे बुलाएं।
साल 1940 में फिल्म इंडस्ट्री में एक ऐसी अभिनेत्री ने कदम रखा जिसने बॉलीवुड में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट तो नाम कमाया ही और फिर लीड एक्ट्रेस बनकर इसी अभिनेत्री ने अपनी खूबसूरती से लाखों लोगों को अपना दीवाना बना लिया था।
होने लगा है मुझ पे जवानी का अब असर, झुकी जाए नजर। देखो छलक पड़ी है मेरे रूप की गजल, झुकी जाए नजर।
इन्होंने उस दौर में ऐसा बोल्ड फोटोशूट कराया था जिसे देखकर बड़े बड़ों के पसीने छूट गए थे।
जाने तमन्ना देख इधर एक नजर, एक नजर, जाने तमन्ना।
इस अभिनेत्री की अदाओं और खूबसूरती का हर कोई दीवाना था, जिसने मधुबाला की खूबसूरती को भी टक्कर दी थी।
गोरे गोरे ओ बाके छोरे, कभी मेरी गली आया करो।
हम बात कर रहे हैं 40 से 60 के दशक तक हिंदी सिनेमा पर राज करने वाली सुपरहिट एक्ट्रेस नलिनी जयवंत की, जिन्होंने अपनी दमदार एक्टिंग से हर किसी को हैरान कर दिया था और अपने बेपनाह हुस्न से लाखों करोड़ों लोगों को अपना दीवाना बनाया था।
लो प्यार की हो गई जीत, बलम हम तेरे हो गए। हम तुझसे लगा कर प्रीत नई दुनिया में खो गए।
इनकी खूबसूरती किसी भी मायनों में मधुबाला से कम नहीं थी, लेकिन ज़िंदगी की दूसरी और कड़वी सच्चाई ये भी है कि कामयाब इंसान ही अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में अकेला रह जाता है। यही हुआ नलिनी जयवंत के साथ भी। करोड़ों चाहने वाले, दो दो शादियां, इसके बावजूद मरते समय इस एक्ट्रेस के पास कोई नहीं था। आइए आज हम आपको नलिनी जयवंत की ज़िंदगी के कुछ अनसुने किस्से बताते हैं जो यकीनन आप नहीं जानते होंगे। बस आप बने रहिए हमारे साथ, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल फिल्मटेनमेंट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आलोक कुमार शुक्ला।
जीवन के सफर में राही मिलते हैं बिछड़ जाने को।
18 फरवरी 1926 को मुंबई में जन्मी नलिनी जयवंत भी फिल्मी परिवार से ताल्लुक़ रखती थीं। वो एक्ट्रेस शोभना समर्थ की कज़िन थीं। शोभना समर्थ आज की मशहूर अभिनेत्रियां काजोल और रानी मुखर्जी की नानी थीं। नलिनी और शोभना के बीच काफ़ी गहरा रिश्ता था। नलिनी ने फिल्मी दुनिया में महज 14 साल की उम्र में कदम रख दिया था। वो पहली बार साल 1941 में महबूब खान की फिल्म बहन में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट नजर आई थीं। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया। नलिनी ने बतौर लीड एक्ट्रेस फिल्मों में कदम रखा तो उन्होंने बॉलीवुड में धमाल मचा दिया। नलिनी की पहली सुपरहिट फिल्म साल 1945 में रिलीज़ हुई थी। नाम था अनोखा प्यार। इस फिल्म वो दिलीप कुमार और नरगिस जैसे बड़े कलाकारों के साथ नजर आईं। इसके बाद नलिनी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उस समय नलिनी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की टॉप एक्ट्रेस मधुबाला को भी सुंदरता में टक्कर देती थीं। साल उन्नीस सौ बावन में मशहूर मैगजीन फिल्म फेयर ने एक ब्यूटी पोल किया था। इस पोल में नलिनी ने मधुबाला को सुंदरता में मात दी थी और पहले नंबर पर कब्जा जमाया था।
नैन खोए खोए तेरे दिल में भी कुछ होए रे, प्यार ये नहीं तो और क्या है।
कहा जाता है कि इसके बाद नलिनी के पास प्रोड्यूसर्स की लाइन लग गई थी। हर कोई उन्हें ही अपनी फिल्म में लेना चाहता था। नलिनी ने फिल्म समाधि और संग्राम जैसी दो फिल्मों में शानदार अभिनय कर बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। इन दो फिल्मों के बाद नलिनी बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेस की लिस्ट में शामिल हो गईं। इसके बाद उन्होंने कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया, जिसमें जलपरी, सलोनी, काफिला, नाज, लकीरें, नौबहार, तूफान में प्यार कहाँ, शेरू और मिस्टर एक्स जैसी तमाम फिल्में शामिल हैं। उस दौर में पर्दे के सुपरस्टार रहे दिलीप कुमार, अशोक कुमार, देवानंद और राज कपूर जैसे तमाम दिग्गज उनके साथ काम करने की ख्वाहिश रखते थे।
बेईमान बालमा गई जान जालमा, बेईमान बालमा मान भिजा, गई जान जालमा मान भिजा। सुन दर्द मेरा बेदर्द सनम दामन न छुड़ा, तुझे मेरी कसम दिल लेके टाल नाना।
नलिनी जयवंत ने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में लाखों करोड़ों फैंस का प्यार पाया, लेकिन उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर भी बहुत सी बातें उस दौर की मैगजीन और अखबारों में चलती रहती थीं, जिसमें उनकी लव लाइफ भी शामिल थी।
नलिनी ने दो शादियाँ की थीं। उनकी पहली शादी साल 1945 में डायरेक्टर वीरेंद्र देसाई से हुई थी, लेकिन दोनों का रिश्ता बहुत लंबा नहीं चल पाया और फिर आपसी तनाव की वजह से नलिनी और वीरेंद्र ने साल 1948 में तलाक ले लिया। इसके बाद नलिनी ने साल 1960 में दूसरी शादी एक्टर प्रभु दयाल से रचाई।
नजर लागी राजा तोरे बंगले पर, नजर लागी राजा तोरे बंगले पर।
नलिनी जयवंत की पर्सनल लाइफ बाहर से जितनी सिंपल दिखती थी उतनी थी नहीं। सिनेमा जगत की गलियारों में नलिनी को लेकर कई अफवाहें भी फैली थीं। दावा किया जाता था कि अभिनेता दादा मुनि यानी कि अशोक कुमार के साथ नलिनी के गहरे रिश्ते थे। नलिनी ने अपने करियर में अशोक कुमार के साथ कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया था। पर्दे पर उन दोनों की केमिस्ट्री लाजवाब थी, जो दर्शकों को खूब पसंद आती थी। इसी वजह से फैंस भी दोनों को फिल्मों में एक साथ देखना पसंद करते थे। लेकिन कई रिपोर्ट्स में कहा गया कि नलिनी और अशोक कुमार एक दूसरे के लिए बहुत स्पेशल फील करते थे। ऐसा कहा जाता है कि अशोक कुमार और नलिनी साल उन्नीस सौ तिरपन में रिलीज़ हुई फिल्म समाधि की शूटिंग के दौरान ही एक दूसरे को पसंद करने लगे थे और इसके बाद जब दोनों ने फिल्म संग्राम में एक साथ काम किया तो शूटिंग के दौरान एक दूसरे के प्यार में पड़ गए। दोनों का ये रिश्ता तकरीबन 10 सालों तक चला, लेकिन नलिनी इस रिश्ते से कभी खुश नहीं रह पाई और दोनों ने एक दूसरे से अलग होने का फैसला ले लिया। दो दशकों तक सिनेमा जगत में धमाल मचाने के बाद नलिनी जयवंत ने अचानक ही साल 1960 में फिल्मी दुनिया को अलविदा कह दिया। वो फिल्मी दुनिया से ऊब चुकी थीं। कहा जाता है कि इसके बाद नलिनी अपना पूरा ध्यान अपनी पर्सनल लाइफ पर देना चाहती थीं, लेकिन यह शायद एक्टिंग के लिए उनका प्यार या फिर फितूर ही था जो नलिनी ने 18 साल बाद फिर से बॉलीवुड में कदम रखा। लेकिन इस बार माहौल काफ़ी अलग था। नए चेहरों के बीच उन्होंने काम करना शुरू किया और फिर पाँच साल बाद अचानक एक बार फिर बॉलीवुड को छोड़ दिया। वो आखिरी बार साल उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म नास्तिक में नजर आई थीं। इस फिल्म में उन्होंने अभिनेता अमिताभ बच्चन की मां का किरदार निभाया था। इसके बाद वो कभी भी फिल्मी दुनिया में लौटकर नहीं आई। उन्नीस सौ तिरासी में बॉलीवुड छोड़ने के बाद नलिनी एक गुमनामी की ज़िंदगी की ओर चली गईं। जिस तरह से नलिनी ने फिल्म इंडस्ट्री को छोड़ा था, उसी तरह फिल्म इंडस्ट्री ने भी उन्हें अकेला और तन्हा छोड़ दिया। फिल्मी दुनिया से जुड़े लोगों ने उन्हें कभी याद नहीं किया। इतना ही नहीं, उनके करीबी लोगों ने भी उनका साथ छोड़ दिया। इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जब उनकी मौत हुई तब किसी को पता ही नहीं चला। नलिनी का निधन 20 दिसंबर 2010 को हो गया। नलिनी की लाश तीन दिन तक घर में पड़ी रही और किसी को इस बात की भनक भी नहीं लगी। इन तीन दिनों में उनके घर ना तो कोई आया और ना ही कोई घर से बाहर गया। उस समय ये चर्चा आम थी कि नलिनी की मौत रहस्यमय तरीके से हुई। बताया जाता है कि एक अनजान शख्स आया और नलिनी के पार्थिव शरीर को एंबुलेंस में रखकर ले गया। पुलिस में इस मामले को लेकर कोई शिकायत भी नहीं की गई, जिसके बाद आस पड़ोस में रहने वालों ने नलिनी की मौत की जानकारी दी। पड़ोसियों के मुताबिक साल 2001 में जब उनके पति प्रभुदयाल की मौत हुई तो उन्होंने खुद को लोगों से दूर कर लिया था और वो लोगों से बिल्कुल भी मिलती जुलती नहीं थीं। उनके रिश्तेदार भी लंबे समय से उनके संपर्क में नहीं थे। हालांकि जैसे ही नलिनी की मौत की जानकारी सामने आई तो सभी ने उनकी मौत पर शोक जताया, लेकिन क्या फ़ायदा उस शोक का जब जिंदा रहने पर उस शख्स की परवाह ही नहीं की गई। फिल्मी दुनिया में भले ही नलिनी ने आसमान छुआ हो, लेकिन असल ज़िंदगी में वो काफ़ी अकेली रहीं। तो ये थी नलिनी जयवंत की ज़िंदगी से जुड़े किस्से जो बहुत कम ही बाहर आए हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक और शेयर करें। नलिनी जयवंत जी के बारे में अपने विचार कमेंट बॉक्स में बताएं। आप सुपर थैंक्स के ज़रिए भी अपना प्यार दिखा सकते हैं। साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।